Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का ऑडियो आर्टिकल The Hindu में प्रकाशित लेख all you need to know about Nobel prizes तथा Live Mint में प्रकाशित लेख Richard Thaler wins Nobel prize in economics के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट भी शामिल हैं। यह ऑडियो आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के अर्थशास्त्र और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी खंड से जुड़ा हुआ है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं। नोबेल पुरस्कार 2017। नोबेल पुरस्कार विश्व का बेहद प्रतिष्ठित सम्मान है। यह ऐसी संस्थाओं और व्यक्तियों को दिया जाता है जिन्होंने मानव जाति की भलाई के लिए उत्कृष्ट कार्य किए हों। यह उत्कृष्ट कार्य कुछ चुनिंदा क्षेत्रों में ऐसी खोजों या कृतियों के रूप में हो सकते हैं जो वैश्विक स्तर पर क्रांतिकारी परिवर्तन के वाहक बने हों। अब नोबेल पुरस्कार की पृष्ठभूमि के बारे में चर्चा करते हैं। नोबेल पुरस्कार की शुरुआत स्वीडिश वैज्ञानिक और डायनामाइट के आविष्कारक अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर 1901 में हुई। अल्फ्रेड नोबेल की वसीयत के अनुसार शुरुआत में नोबेल पुरस्कार चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, साहित्य और शांति के क्षेत्रों में ही दिए जाते थे। लेकिन 1968 में स्वीडन के केंद्रीय बैंक ने अल्फ्रेड नोबेल की याद में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में भी नोबेल पुरस्कार शुरू किया। नोबेल पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि 10 दिसंबर को दिया जाता है, जिसमें विजेता को एक स्वर्ण पदक, डिप्लोमा और 9 मिलियन स्वीडिश क्रोनर राशि, जो लगभग 7 करोड़ रुपए के बराबर होती है, प्रदान की जाती है। अलग-अलग क्षेत्रों के नोबेल पुरस्कार अलग-अलग संस्थाएं या एकेडमी द्वारा प्रदान की जाती हैं, जिनमें से साहित्य का पुरस्कार स्वीडिश एकेडमी और शांति का पुरस्कार द नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी के द्वारा दी जाती है। दिलचस्प बात यह है कि शांति का नोबेल पुरस्कार नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में, जबकि शेष पुरस्कार स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में दिए जाते हैं। 1901 से अब तक 911 व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार दिया जा चुका है, जिनमें अब तक की सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाली पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई हैं। इस तरह मलाला यूसुफजई ने वर्ष 1915 में 25 वर्ष की उम्र में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार पाने वाले विलियम लॉरेंस ब्रॉग का रिकॉर्ड तोड़ा। अब वर्ष 2017 के नोबेल पुरस्कारों के बारे में एक-एक करके चर्चा करते हैं। वर्ष 2017 के चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार अमेरिका के तीन वैज्ञानिकों Jeffrey C Hall, Michael Rosbash तथा माइकल डब्ल्यू यंग को दिया गया। इन्होंने मानव शरीर की आंतरिक जैविक घड़ी यानी बायोलॉजिकल क्लॉक का पता लगाया तथा उसके कार्यों को स्पष्ट किया। बायोलॉजिकल क्लॉक को सर्केडियन रिदम भी कहा जाता है। यह बायोलॉजिकल क्लॉक उपापचय, शरीर के तापमान, नींद, हार्मोन के स्तर जैसे जैविक कार्यों को प्रभावित करती है। तीनों वैज्ञानिकों ने रोजमर्रा की जैविक स्थिति को नियंत्रित करने वाले जीन को पहचान कर अलग किया और दिखाया कि कैसे ये जीन उस प्रोटीन को परिवर्तित करने का कार्य करता है जो दिन में बहुत ही छोटा आकार ले लेता है तथा रात के समय कोशिका में जम जाता है। सरल शब्दों में कहें तो इन तीनों वैज्ञानिकों ने बताया कि शरीर का सिस्टम किस तरह काम करता है। रसायन का नोबेल पुरस्कार जैक्स ड्यूबोचित, जोएचिम फ्रैंक और रिचर्ड हेंडरसन को संयुक्त रूप से दिया गया। इन्होंने क्रायो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी विकसित की है। यह माइक्रोस्कोपी किसी भी तरल में बायोमोलिक्यूल्स की हाई रिजोल्यूशन संरचना को दिखा सकती है। इस शोध से इन्होंने बायोकेमिस्ट्री को एक नए युग में पहुंचा दिया है। मनुष्य अब शरीर की बेहद जटिल संरचनाओं की ज्यादा बेहतर त्रिआयामी तस्वीरें प्राप्त कर सकता है। गौरतलब है कि इन बायोमोलिक्यूल्स को बीच में ही फ्रीज करके अध्ययन किया जा सकता है। 2017 का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार अमेरिकी खगोल वैज्ञानिकों Barry C Barish, Kip S Thorne और रेनर वेस को laser interferometer gravitational wave observatory यानी लीगो में निर्णायक योगदान और गुरुत्वीय तरंगों की खोज के लिए दिया गया है। इनकी यह खोज गहन ब्रह्मांड के दरवाजे खोलने में मदद करेगी, लेकिन अब सवाल यह है कि ये गुरुत्वीय तरंगे क्या होती हैं और ब्रह्मांड की उत्पत्ति को समझने में हमारी मदद कैसे करेंगी। वैज्ञानिक मानते हैं कि कई खरब वर्ष पहले जब इस सृष्टि की शुरुआत भी नहीं हुई थी तो दो विशालकाय ब्लैक होल के आपस में टकराने से बड़ी मात्रा में ऊर्जा निकली। ये ऊर्जा इतनी ज्यादा थी कि हजारों सूर्य की भी ऊर्जा कम पड़ जाए एवं साथ में कई तरंगे पैदा हुईं जो पूरे ब्रह्मांड में फैल गईं। इन्हीं तरंगों को गुरुत्वीय तरंगे कहा जाता है। इन तरंगों का असर इतना कम होता है कि मनुष्य इसे महसूस नहीं कर पाते। अल्बर्ट आइंस्टीन ने लगभग एक सदी पहले अपनी सापेक्षता के सिद्धांत के तहत गुरुत्वीय तरंगों का अनुमान लगाया था, लेकिन 2015 में ही मालूम चला कि ये तरंगे अंतरिक्ष समय में विद्यमान हैं। ब्लैक होल से कोई प्रकाश नहीं निकलता, इसलिए डार्क मैटर का पता केवल गुरुत्वीय तरंगों से ही चल सकता है और गुरुत्वीय तरंगे चूंकि सृष्टि के आरंभ से जुड़ी हुई हैं, इसलिए सृष्टि की शुरुआत के रहस्यों को भी समझने में मदद मिलेगी। साहित्य के क्षेत्र में वर्ष 2017 का नोबेल पुरस्कार जापानी मूल के ब्रिटिश लेखक काजुओ इशिगुरो को उनकी कृति the remains of the day के लिए मिला है। इन्होंने शानदार भावनात्मक उपन्यासों से विश्व के औपचारिक संबंधों की गहरी खाई को उजागर किया है। अब शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार की बात करें तो 2017 में यह पुरस्कार किसी व्यक्ति को नहीं बल्कि एक एंटी न्यूक्लियर अभियान चलाने वाली संस्था आई को दिया गया है। इस संस्था का पूरा नाम International Campaign to Abolish Nuclear Weapons है। यह सौ से ज्यादा देशों में कार्य करने वाली गैर सरकारी संस्थाओं का समूह है। इसकी शुरुआत ऑस्ट्रेलिया में हुई थी तथा 101 देशों के चार सौ अड़सठ संगठन इस संस्था से जुड़े हुए हैं, जिनमें से तीन संगठन भारत के हैं। पहला Indian Doctors for Peace and Development, दूसरा Indian Institute for Peace, Disarmament and Environmental Protection और तीसरा Popular Education and Action Centre. शांति का नोबेल पुरस्कार ऐसे व्यक्ति या संस्था को दिया जाता है जो दो देशों के बीच भाईचारा को बढ़ावा देते हैं तथा समाज के लिए अच्छा काम करते हैं, जिससे लोगों को नया जीवन मिले। विदित है कि भारत में मदर टेरेसा और कैलाश सत्यार्थी को शांति का नोबेल पुरस्कार दिया जा चुका है। इस वर्ष ICAN ने मुख्यतः विश्व में परमाणु हथियारों के इस्तेमाल के बाद की भयावह परिस्थितियों से अवगत कराया है। अंत में हम बात करते हैं अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार की। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में वर्ष 2017 का नोबेल पुरस्कार American professor Richard H Thaler को दिया गया है। थेलर अर्थशास्त्र की कई प्रसिद्ध किताबें लिख चुके हैं। इनमें से थेलर की सबसे चर्चित किताब नज है। इसमें बताया गया है कि बिहेवियरल इकोनॉमिक्स के जरिए सोसाइटी की कई समस्याओं को हल किया जा सकता है। थेलर ने बताया कि आर्थिक और वित्तीय फैसले करने वाले व्यक्ति हमेशा तार्किक नहीं होते, बल्कि वे बहुत हद तक मानवीय बंधनों से जकड़े होते हैं। थेलर का सिद्धांत बिहेवियरल अर्थशास्त्र पर केंद्रित है, जो ये बताता है कि वित्तीय आर्थिक बाजारों में किसी व्यक्ति या व्यक्तियों के द्वारा लिए गए फैसले पर मनोवैज्ञानिक और सामाजिक कारकों का क्या असर पड़ता है। सीमित तर्क शक्ति, सामाजिक वरीयताएं तथा आत्मनियंत्रण की कमी से मनुष्य बाजार में नियमित रूप से ठगा जाता है। थेलर समझाते हैं कि लोगों का स्वयं पर नियंत्रण नहीं होता और वे भोजन, पेंशन, धूम्रपान तथा भविष्य के लक्ष्यों के बारे में अतार्किक निर्णय ले लेते हैं। उदाहरण के तौर पर किसी सुपरमार्केट में खरीदारी करते समय मनुष्य सर्वश्रेष्ठ या अपने काम की वस्तु चुनने के बजाय वे वस्तुएं पहले चुनते हैं जो उनकी निगाह में पहले पड़ जाती हैं। दिलचस्प है कि बड़ी-बड़ी कंपनियां इसी मनोविज्ञान का फायदा उठाकर प्रोडक्ट की पैकेजिंग शानदार तरीके से करती हैं। बाई वन गेट वन के पीछे भी लगभग यही मनोविज्ञान है। थेलर अपने रिसर्च में डिफॉल्ट ऑप्शन के महत्व को बताते हैं कि ऐसा विकल्प जो तब अपने आप लागू हो जाएगा जब आप सक्रिय रूप से कोई दूसरा चुनाव ना करें। मानव आलसी प्राणी है और अधिकांशतः वह डिफॉल्ट ऑप्शन से ही काम चला लेता है, चाहे बेहतर विकल्प उपलब्ध ही क्यों ना हो।
इसी डिफ़ॉल्ट ऑप्शन के मनोविज्ञान को भुनाने के लिए कंपनियाँ बहुत जटिल और आसानी से समझ में न आने वाली शर्तें बनाती हैं, जिससे व्यक्ति ज़्यादा सोच विचार न करे और कोई ऐसा विकल्प चुन ले जिससे कंपनियों को फ़ायदा हो। थेलर के अनुसार सीमित तर्क संगतता, सामाजिक वरीयता और सेल्फ कंट्रोल की कमी किसी व्यक्ति के निर्णय को प्रभावित करते हैं, इससे बाज़ार के आउटकम पर भी प्रभाव पड़ता है। थेलर का सिद्धांत भारत जैसे विकासशील देशों के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है, जिससे व्यक्ति रोज़मर्रा के बाज़ार के घाटों और फिजूल खर्ची से बच सकता है। ध्यान देने योग्य बात है कि अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार की दौड़ में आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन भी थे, लेकिन वे इसे प्राप्त नहीं कर पाए। थेलर ने भारत में हुए विमुद्रीकरण का भी समर्थन किया था। आइए अब भारत से ताल्लुक रखने वाले उन प्रमुख लोगों की चर्चा करते हैं जिन्होंने विगत वर्षों में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया है। रविंद्रनाथ टैगोर भारत के पहले नोबेल पुरस्कार विजेता थे। उनकी रचना गीतांजलि, जो कविताओं का संग्रह है, इसके लिए उन्हें सन 1913 में साहित्य के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय चंद्रशेखर वेंकटरमन थे। इन्होंने प्रकाश पर गहन अध्ययन कर एक आविष्कार किया, जिसे विज्ञान जगत में रमन इफ़ेक्ट के नाम से जाना जाता है। इसी खोज के लिए 1930 में उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला। भारतीय मूल के हरगोविंद खुराना को उन्नीस सौ अड़सठ में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल दिया गया। उन्होंने आनुवांशिक कोड की व्याख्या की और प्रोटीन संश्लेषण में इसकी भूमिका का पता लगाया। मदर टेरेसा को समाज सेवा के क्षेत्र में उनके उल्लेखनीय योगदान के लिए उन्नीस में शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया। कोलकाता में गरीब और बीमार लोगों की सेवा के लिए मिशनरीज ऑफ़ चैरिटी नाम की संस्था इन्होंने बनाई थी। दीन दुखियों, कुष्ठ रोगियों के लिए निर्मल हृदय नाम की संस्था बनाई। ध्यान देने योग्य बात है कि अल्बानिया मूल की मदर टेरेसा उन्नीस सौ उनतीस में मिशनरी के रूप में भारत आई थीं। डॉक्टर सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को ब्लैक होल्स पर शोध कार्य के लिए उन्नीस सौ तिरासी में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया। उन्होंने एस्ट्रोफिजिक्स एवं सौर मंडल से संबंधित विषयों पर कई पुस्तकों की रचना की। उन्होंने नक्षत्रों के लिए जो सीमा निर्धारित की, उसे चंद्रशेखर सीमा कहते हैं। प्रोफेसर अमर्त्य सेन अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले एशियाई हैं। इन्हें उन्नीस में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इन्होंने लोक कल्याणकारी अर्थशास्त्र की अवधारणा का प्रतिपादन किया तथा वेलफेयर डेवलपमेंट पर अनेक पुस्तकों की रचना की। त्रिनिदाद में जन्मे भारतीय मूल के ब्रिटिश नागरिक वी एस नायपॉल को 2001 में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया। भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक रामकृष्णन को 2009 में रसायन विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया। इन्होंने राइबोसोम की संरचना और कार्यप्रणाली पर विशेष अध्ययन किया। भारत में बच्चों के अधिकार के लिए लड़ने वाले कैलाश सत्यार्थी को 2014 में शांति के नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया। उन्हें यह पुरस्कार लड़कियों के हक की आवाज उठाने वाली पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई के साथ संयुक्त रूप से प्रदान किया गया था। आइए अब नोबेल पुरस्कार की दौड़ में भारत की पिछड़ी स्थिति पर चर्चा करते हैं। इस संदर्भ में देखा जाए तो सबसे ज्यादा नोबेल पुरस्कार पाने वाले देशों में अमेरिका पहले स्थान पर, यूनाइटेड किंगडम दूसरे स्थान पर तथा जर्मनी तीसरे स्थान पर है। अब विचार करने लायक प्रश्न यह है कि आखिर क्या कारण है कि भारतीयों को इतनी कम संख्या में नोबेल पुरस्कार मिले हैं। इसके अनेक पहलू हैं, लेकिन सबसे प्रमुख पहलू यह है कि भारतीय उच्च शिक्षा में रिसर्च और डेवलपमेंट की कमी है। हालांकि संख्या की दृष्टि से देखा जाए तो भारत की उच्चतर शिक्षा व्यवस्था अमेरिका और चीन के बाद तीसरे नंबर पर आती है, लेकिन जहां तक गुणवत्ता की बात है तो दुनिया के शीर्ष 200 विश्वविद्यालयों में भारत का एक भी विश्वविद्यालय नहीं है। भारत में रिसर्च और डेवलपमेंट पर ज्यादा जोर नहीं दिया जाता। वास्तव में भारत के सकल घरेलू उत्पाद का शून्य दशमलव आठ फीसदी से भी कम हिस्सा रिसर्च एंड डेवलपमेंट को मिल पाता है, जबकि अमेरिका अपनी जीडीपी का दो दशमलव आठ फीसदी, यूके एक दशमलव सात फीसदी और फ्रांस दो दशमलव दो फीसदी हिस्सा रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर खर्च करते हैं। दूसरा पहलू यह भी है कि भारत की शिक्षा में प्रतिभा या ज्ञान से अधिक अंकों पर जोर दिया जाता है, जबकि अमेरिका, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में इसके ठीक विपरीत स्थिति है। वहां की शिक्षा में छात्रों को प्रतिभावान, कल्पनाशील बनाया जाता है। हालांकि भारत में ज्ञान एवं प्रतिभावान व्यक्तियों की कमी नहीं है, लेकिन रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए वे सुविधाएं हासिल नहीं हैं जो दूसरे देशों में हैं। अल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा है कि बौद्धिकता की सही निशानी ज्ञान नहीं बल्कि कल्पना है। सच्चाई यह है कि भारत में असली वैज्ञानिक प्रतिभा की सराहना नहीं की जाती है, इसलिए भारतीय छात्र शोध के लिए अन्य देशों में जाते हैं और उन देशों के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त करते हैं। गौर करने वाली बात है कि अहिंसा को हथियार बनाकर भारत को आजादी दिलाने वाले महात्मा गांधी को कभी शांति का नोबेल पुरस्कार नहीं मिल सका। हालांकि वे इस पुरस्कार के लिए पांच बार नामांकित भी हुए हैं। यह संदर्भ चयन समिति के विकासशील देशों के प्रति दोहरे मानदंडों को भी दर्शाता है तथा चयन समिति पर इस प्रकार के प्रश्न समय-समय पर उठते भी रहे हैं। लेकिन यह कहना भी गलत नहीं होगा कि इन सवालों के बावजूद नोबेल पुरस्कार वैश्विक स्तर पर प्रदान किया जाने वाला उत्कृष्ट पुरस्कार है। यह पुरस्कार प्राप्तकर्ता के कार्य को न केवल सम्मानित करता है, बल्कि उसे एक अंतर्राष्ट्रीय पहचान भी प्रदान करता है। नोबेल पुरस्कार हमेशा एक विशिष्ट खोज की शुरुआत करता है।
ऐसी खोज जो बहुत बड़े स्तर पर मानव समाज का कल्याण करे एवं व्यक्तियों को नई जिंदगी प्रदान करे। उदाहरण के तौर पर वर्ष 2016 में चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार योशिनोरी ओसुमी को discovery of mechanism for autophagy की खोज के लिए प्रदान किया गया। इस थ्योरी से ऐसी कोशिका की खोज हुई जो अपने आप को खाती है। यह थ्योरी पार्किंसन, कैंसर जैसे लाइलाज रोगों को समझने में मदद करेगी। यह खोज मानव जाति के कल्याण के लिए बेमिसाल है। आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल। हाल ही में अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार विजेता रिचर्ड थेलर द्वारा प्रतिपादित बिहेवियरल इकोनॉमिक्स सिद्धांत क्या है? भारत जैसे विकासशील देशों के संदर्भ में इसकी प्रासंगिकता पर समालोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए।